Calorimetry नाम से ही पता चल रहा है कैलोरीज को मेजर किया जा रहा है, यानी हीट को नापा जा रहा है, किसने किसको कितनी हीट दी, किसने किससे कितनी हीट ली, और ऐसा हो क्यों पाता है। देखो, एक आइसोलेटेड सिस्टम में अगर एक ने कुछ हीट रिजेक्ट करी है तो किसी ने तो एब्जॉर्ब करी होगी, है ना। तो इस तरीके से चीज़ें हमें करनी होती है आइसोलेटेड सिस्टम में। कैलोरीमीटर इस तरीके का दिखता है, उसको इंसुलेट कर दिया जाता है। यहाँ पे एक स्टिरर और होता है ताकि ठीक से मिक्स हो पाए चीज़ें, और एक थर्मोमीटर होता है जो बाहर निकला होता है जिसमें हम टेम्परेचर देखते हैं किस तरीके से टेम्परेचर चेंज हो रहा है। अच्छा, यहाँ पे हीट लॉस्ट, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? देखो, अगर मुझे लिखना ही पड़े तो हीट लॉस को मैं लिख दूंगा एम एस डेल्टा टी। ये होगा फॉर वन, किसी एक का जो एम एस डेल्टा टी है वो दूसरे का एम एस डेल्टा टी बन जाएगा। दोनों के इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर्स अलग अलग हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन क्या आपको सिचुएशन दी हुई है। अच्छा, यहाँ पर जो हीट है, हीट को किस तरीके से लिखा जाता है? हीट को हम लिखते हैं M S delta T. Alright, यहाँ पर एस क्या चीज़ होती है? एस बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। ये होती है हमारी specific specific heat capacity. Specific heat capacity का मतलब हो गया कितनी इस मटेरियल की हीट कैपेसिटी है पर यूनिट मास, तो उसको मास से मल्टीप्लाई करना ही पड़ता है। लेकिन कई बार ऐसी चीज़ होती है, जैसे मेरे पास ये फिक्स चीज़ है, मेरे पास मोबाइल है और ये अलग अलग चीज़ों से मिलके बना है और इसका मास भी फिक्स है। ऐसा तो है नहीं मेरा मन किया तो मैंने डेढ़ मोबाइल कर लिया, पौने दो मोबाइल कर लिया, एक ही मोबाइल है। तो इस केस में इसके लिए मैं एस अलग से निकालूं, एम अलग से निकालूं बार बार, तो वो नहीं किया जाता है, इसलिए दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है कुछ ऑब्जेक्ट्स के लिए, और हमारे पास फॉर्मूला बन जाता है Q is equal to, फिर सिर्फ उसको हीट कैपेसिटी बोलते हैं और उसको डिनोट करते हैं सी से, सी डेल्टा टी हो जाता है। अब की बारी जो सी है ये सिर्फ हीट कैपेसिटी है। तो बस बोलने के अलग अलग तरीके हो गए। अच्छा, calorimetry में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, पहले हम मेजर किया करते थे हीट को किस तरीके से, कैलोरीज में। एक ग्राम पानी को एक डिग्री सेल्सियस गर्म करने में जितनी हीट लगती थी उसको एक कैलोरी बोल दिया गया। फिर बाद में पता चला कि जूल एक्चुअली हमारी ऐसा यूनिट निकल के आ रही है और दोनों के कन्वर्जन कराए गए तो हमारे पास एक रिलेशन निकल के आता है। हमारे पास one calorie is equal to four point one eight joule होता है, या फिर इसी को आप अप्रॉक्सीमेटली फोर पॉइंट टू जूल भी बोल सकते हो। ऑलराइट, साथ में सबसे ज़्यादा जिस फ्लूइड के साथ हम काम करते हैं वो है वाटर, उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटीज़ हमें याद होनी चाहिए। तो हमारे पास specific heat capacity of water, अब इसको भी दो तरीके से लिखा जाएगा, कैलोरीज में और जूल में, और भी ग्राम में या फिर किलोग्राम में। तो इसकी वैल्यू होती है one calorie per gram degree Celsius. तो एक ग्राम पानी के वजन एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाओगे तो आपको एक कैलोरी लगानी पड़ती है। एक्चुअली इसको डिफाइन किया गया था तो एक ग्राम नहीं, एक सीसी लिया गया था, एक क्यूबिक सेंटीमीटर पानी। तो अब आपको डेंसिटी को भी फैक्टर इन करना पड़ता है और डेंसिटी अलग अलग टेम्परेचर पर बदलती है, इसीलिए इसको डिफाइन कर दिया गया कि भाई ये डेफिनेशन है एट one atmospheric pressure and पानी को हीट करना है 3.5 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 4.5 डिग्री सेल्सियस तक। तो ये एक डेफिनेशन हो गई, इसको आप याद रख सकते हो, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार डायरेक्टली पूछी जा सकती है। ऑलराइट, इसी को अगर मुझे किलोग्राम में लेके आना है तो देखो इसको ग्राम को पर किलोग्राम कर देना है हमें, तो एक ग्राम के लिए एक लगता है, एक हज़ार ग्राम के लिए यानी एक किलोग्राम के लिए हमारे पास वैल्यू हो जाएगी thousand calorie per kilogram degree Celsius, या फिर डिग्री सेल्सियस को आप केल्विन भी लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे इसको केल्विन लिख देता हूँ, ठीक। अच्छा, डेंसिटी ऑफ वाटर को ही लिखने का एक और तरीका हो गया, जब हमारे पास जूल आ गया तो इसी को देखो क्या लिख सकते हैं, 4.2 जूल पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, या फिर इसी को आप किलोग्राम में लेके आओगे तो हज़ार गुना लगेगी अब, है ना, तो वो जाता है 4200 जूल पर किलोग्राम केल्विन। इस तरीके से हमारे पास कुछ यूनिट्स आ जाती हैं। और एक चीज़ समझो, हमारे पास अगर पानी है, पानी की वैल्यू अगर वन है तो आइस की और स्टीम की जो पानी के ही अलग अलग फेज हैं उसकी वैल्यू रफली हाफ मान करके हम सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको कोई वैल्यू दी हुई है एक्यूरेट ज़्यादा तो आप उसको लेना, नहीं तो अगर आपसे पूछा जाए specific heat capacity of ice तो उसको approximately specific heat capacity of steam के बराबर मानना है और उसकी वैल्यू जाती है approximately 0.5 calorie per gram degree Celsius. ये कुछ वैल्यूज हैं जो आपको याद होनी ही चाहिए। The temperature of equal masses of three different liquids X, Y and Z are 10 degree Celsius, 20 degree Celsius and 30 degree Celsius respectively. The temperature of mixture when X is mixed with Y is 16 and then Y is mixed with Z is 26. The temperature of the mixture when X and Z are mixed will be. तो देखो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सवाल है। हमारे पास लेट से यहाँ पर X था, हमारे पास यहाँ पे Y था, हमारे पास यहाँ पर Z था, इस तरीके से, और सबके इक्वल मासेज हैं। ये था हमारे पास 10 डिग्री सेल्सियस पे, ये भी था, ये हमारे पास था कितने पे 20 डिग्री सेल्सियस पे, और ये है हमारे पास 30 डिग्री सेल्सियस पे। जब मैं इन दोनों को मिक्स करता हूँ तो हमारे पास जो फाइनली टेम्परेचर आता है मिक्सचर का वो आता है 16 डिग्री सेल्सियस पे। जब मैं इन दोनों को मिक्स करता हूँ तो हमारे पास टेम्परेचर आता है 26 डिग्री सेल्सियस पे। और फिर सवाल में पूछा गया कि अगर मैं इन दोनों को मिक्स कर दूँ तो हमारे पास क्या फाइनल टेम्परेचर होगा, वही हमें बताना है। लेट से उसकी वैल्यू आती है टी। तो इसको आप किस तरीके से अप्रोच कर सकते हो, देखो इसकी यहाँ से जब ये आता है तो इसके ज़रा हीट गेन करी गई है, है ना। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, एम एस डेल्टा टी।
अच्छा, इसने कुछ गेन किया है, इसने कुछ लूज किया है, ये 20 से 16 पे आ गया है, तो उसके लिए आप लिख सकते हो M of S two into delta T. दोनों के मास बराबर हैं, वो इस तरीके से कट जाते हैं और आप देखोगे कि यहाँ पर दोनों की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी अलग अलग आएगी क्योंकि दोनों का चेंज इन टेम्परेचर अलग अलग है। ये 10 से 16 गया है, 6 डिग्री का डिफरेंस आया है यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ 4 डिग्री का डिफरेंस आया, तो दोनों की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी अलग अलग है। यूजुअली इस तरह के केसेस में जब आपको बोल दिया जाएगा कि अच्छा इनका मास सेम है, तो आप यहाँ पे एम और एस के टर्म्स में करने के बजाय आप सीधे सीधे इसको हीट कैपेसिटी यानी सी की टर्म्स में भी कर सकते हो। तो लेट्स से मैं यहाँ पे अज्यूम कर लेता हूँ इसकी हीट कैपेसिटी सी वन है, इसकी हीट कैपेसिटी सी टू है, इसकी हीट कैपेसिटी सी थ्री है। या फिर आप चाहो तो एम इंटू एस वन से भी कर सकते हो, यहाँ पे एम इंटू एस टू लिख दो या फिर एम इंटू एस थ्री लिख दो, इस तरीके से कर सकते हो। अब आपको तीन बार इक्वेशन लिखनी है, एक बार इन दोनों के लिए heat gain heat loss is equal to इतना, heat gain heat loss is equal to बराबर, फिर इसके लिए इक्वेशन लिखनी है। एक बार मैं इक्वेशन लिख के बता देता हूँ। अगर मैं इन दोनों की बात करूँ तो इसने हीट गेन करी है तो मैं लिख सकता हूँ C one into delta T one is equal to C two into delta T two. C one की वैल्यू मुझे नहीं पता, लेकिन टी वन में चेंज कितना है ये मैं बता सकता हूँ। दस से सोलह गया था तो इसको मैं लिख दूंगा सिक्सटीन माइनस टेन यानी कि सिक्स इज इक्वल टू, ये बीस से सोलह पे आया तो चार का डिफरेंस आया, तो यहाँ पे लिख दूंगा सी टू इंटू फोर। ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। सिमिलरली आप इन दोनों के लिए इक्वेशन लिखो, सिमिलरली इन दोनों के लिए इक्वेशन लिखो, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखो हम अब इनके लिए क्वेश्चन लिखेंगे। यहाँ पर ये 20 डिग्री सेल्सियस से 26 पर आया तो इसने जो हीट गेन करी है वो कितनी हो जाएगी, इसकी हीट कैपेसिटी यानी C two into delta T. यहाँ से आ जाएगा C two into delta T six का is equal to C three into इसने कितनी हीट लूज करी है, चार डिग्री सेल्सियस का अंतर है यहाँ पे, तो यह आ जाएगा four. This is equation number two. अब हमको पता क्या करना है, ये टेम्परेचर, तो इसने जितनी हीट गेन करी है वही इसने लूज करी होगी। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ, मेरी तीसरी इक्वेशन आ जाएगी सी वन इंटू इसका टेम्परेचर में चेंज कितना हुआ है, देखो टी ज़्यादा होगा, दस से ज़्यादा है टी, तो मैं लिखूंगा T minus ten, T minus ten must be equal to इसने कितनी हीट लूज करी है वो जाएगा C three into thirty minus T, C three into thirty minus T. यहाँ पर मुझे सी वन और सी थ्री के बीच में रिलेशन चाहिए, तो वो कहाँ से आ सकता है, देखो इन दोनों से मैं वो रिलेशन ला सकता हूँ, इन दोनों से मैं लिख पाऊंगा, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे पास आ जाता है thirty six C one is equal to sixteen C three. दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, सी टू से सी टू इस तरीके से कट जाएगा और आप इसी को लिख सकते हो this is nine times C one is equal to four times C three.
सी वन की वैल्यू आ जाती है four upon nine times C three into T minus ten is equal to C three thirty minus T. अब बहुत ही सिंपल रह गया, सी थ्री से सी थ्री कट जाता है, हमारे पास आ जाता है forty minus forty is equal to nine three ज़ार टू सेवेंटी माइनस नाइन्टी, या फिर आप लिख सकते हो नाइन्टी उधर चला जाएगा तो हमारे पास आ जाता है thirteen T is equal to three one zero, या फिर टी की वैल्यू आ जाती है three one zero upon thirteen. अब इसको अप्रॉक्सीमेट करना है तो इन दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ऊपर आता है मेरे पास अप्रॉक्सीमेटली सिक्स ट्वेंटी, तो उसको मैं सिक्स हंड्रेड कर देता हूँ क्योंकि नीचे भी थर्टीन का आता है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स को भी छोटा कर देता हूँ ट्वेंटी फाइव, और ये कट जाएगा इस तरीके से ट्वेंटी फोर आता है अप्रॉक्सीमेटली। तो option number D becomes our correct answer. Calorimetry में हम हीट देते हैं, हीट के कारण टेम्परेचर में चेंज होता है। हमारे पास इक्वेशन होती है Q is equal to M S delta T, या फिर आप इसी को लिख सकते हो सी टाइम्स डेल्टा टी। अब ये हीट देने के बहुत सारे तरीके होते हैं, कई बार फ्रिक्शन से दे देते हैं, कई बार चीज़ को गिराते हैं तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी फिर काइनेटिक एनर्जी की जगह फ्रिक्शन की जगह जैसे तैसे होकर के हीट में कन्वर्ट हो जाती है। बेसिकली एनर्जी कंजर्व करानी होती है। इसी का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, a bullet of mass five gram travelling with इतनी speed strikes a fix wooden target. One half of its kinetic energy is converted into heat and bullet, while the other half is converted into the heat in the wood. The rise of temperature of the bullet if the specific heat of the material is इतनी। तो अब यहाँ पर हमारे पास Q is equal to M S delta T करना है। Q कितना है, हाफ एम वी स्क्वायर जो काइनेटिक एनर्जी थी उसका भी हाफ सिर्फ वही यूज़ किया गया है बुलेट के द्वारा, तो उससे आप अब डेल्टा टी पता कर सकते हो। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखो सॉल्व करते हैं, हमारे पास Q, Q की वैल्यू कितनी है, हाफ एम वी स्क्वायर, इसका भी हाफ, हाफ का ही हम यूज़ कर पा रहे हैं बुलेट के लिए। उससे क्या होगा, बुलेट की ही टेम्परेचर में चेंज आएगा, तो उसको मैं लिखूंगा M S delta T for the bullet. और आप देखते हो एम से एम इस तरीके से कैंसिल आउट हो जाता है। हमारे पास यहाँ पे वैल्यू क्या आती है, वेलोसिटी कितनी है, two one zero metre per second. Two one zero multiplied by two one zero divided by two divided by two, यहाँ पर नीचे फोर हो जाएगा, multiplied by specific heat capacity यहाँ से नीचे आ जाती है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कितनी है, point zero three zero calorie per gram degree Celsius. अब यही है कि हमें यूनिट्स का कन्वर्जन करना पड़ेगा, तो ये point zero three zero calorie per gram degree Celsius है, तो इसमें से ग्राम को किलोग्राम करोगे तो हज़ार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 30 कैलोरी पर किलोग्राम डिग्री सेल्सियस। हम यहाँ पर लिखेंगे 30 कैलोरी, अभी कैलोरी को भी जूल में करना बाकी है, जूल में करने के लिए 4.2 से मल्टीप्लाई कर दोगे इस तरीके से। अब हमारे पास ये जो है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ये एसआई यूनिट में आ चुकी है, तो हमारे पास जो डेल्टा टी आएगा वो भी एसआई यूनिट में आने वाला है। बस अब हमें इसी के अप्रॉक्सीमेशन करने हैं। देखो ये 30 इंटू फोर पॉइंट टू है, इसको मैं लिख दूंगा 3 इंटू फोर्टी टू। सेवन से 42 को डिवाइड करते हैं, ऊपर डिवाइड कर दूंगा 7 से हो जाएगा 30 into two one zero divided by four into three into forty two divided by seven, वो आ जाता है 6। यहाँ 3 से कट जाता है 10 आता है। 6 से 210 को भी मैं डिवाइड कर सकता हूँ, ये कितना हो जाएगा 3 से 18 हो जाएगा, फिर बचेगा हमारे पास 30 यानी 35। 35 into ten, three fifty divided by four, this is equal to three fifty divided by four, उसकी वैल्यू आ जाती है कितनी आ जाएगी, यह आ जाता है 175 divided by two which is equal to eighty seven point five and this is degree Celsius, या फिर एक्चुअली आंसर आएगा केल्विन में। इतना टेम्परेचर में चेंज आने वाला है which is option number है, क्योंकि केल्विन और डिग्री सेल्सियस में चेंज बराबर होता है। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा वो एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट है एक बहुत ही अच्छे crash course का, जिसमें हमने 40 दिन में यानी कि लगभग एक महीने में दो-दो घंटे की क्लासेस करके कंप्लीट physics को कवर कर लिया है। सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स और बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस और ऐसे क्वेश्चन जो अभी तक नहीं पूछे गए लेकिन शायद उन्हें पूछा जा सकता है, उन सबको कवर कर लिया है। Link is in the description, उसको ज़रूर देखना। साथ में आप Colourful Notes की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप उसको खरीद सकते हो। आप प्रिंट भी करा सकते हो, लेकिन प्रिंट कराओगे ब्लैक एंड वाइट तो मज़ा नहीं आएगा। तो buy the colourful handmade notes, last minute revision में आपको बड़ी मदद मिलने वाली है। और मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब कर लो यार, तो वहाँ पे देखो और क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। हम मिलेंगे पूरे के पूरे कोर्स में, आ जाओ, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन।